हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हमारा क्वेश्चन है, कहानी कितने प्रकार की होती है, उसके स्वरूप पर प्रकाश डालिए। तो दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम में 2023 जून में पूछा गया है, तो फिर से ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है उसको ध्यानपूर्वक सुनिएगा। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे कि कहानियाँ विभिन्न प्रकार में होती है और उनके स्वरूप में विविधता होती है। तो फर्स्ट हेडिंग हो जाएगी हमारी किस्से या काव्य कथा। इसमें हम लिखेंगे कि ये लोकप्रिय कहानियाँ सामाजिक और सांस्कृतिक शिक्षा देने का कार्य करती हैं और इनमें अधिकतर आदिवासी और लोक संस्कृति से जुड़े होते हैं। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी उपन्यास। उपन्यास लंबी और विस्तृत कहानियाँ होती हैं जो विभिन्न पात्रों, स्थानों और समयों की ऊर्जा को दर्शाती है। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी कहानी संग्रह। तो इसमें हम लिखेंगे ये छोटी कहानियाँ होती हैं जो एक विशिष्ट संदेश या विचार को साझा करती हैं और सामाजिक, राजनीतिक या व्यक्तिगत मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करती हैं। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी कार्य काव्य। तो इसमें हम लिखेंगे कार्य काव्य कहानी को स्त्रोतात्मक रूप से प्रस्तुत करने का एक रूप है जिसमें किरा किरदारों के द्वारा वार्ता का प्रदर्शन होता है। नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी किस्से। इसमें हम लिखेंगे किस्से छोटी कहानियाँ होती हैं जो जानवरों और पक्षियों के माध्यम से शिक्षा पद सीखे प्रदान करती हैं। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी विज्ञान फिक्शन। तो इसमें हम लिखेंगे इसमें आधुनिक तकनीकी योजना, यात्रा और भविष्य की संभावनाओं पर आधारित कहानियाँ शामिल होती हैं। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी रोमांटिक कहानियाँ। इसमें हम लिखेंगे इनमें प्रेम, रोमांस और भावनात्मक संबंधों पर केंद्रित कहानियाँ होती हैं। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी भूतपूर्व कहानियाँ। इसमें हम लिखेंगे इनमें भूत, राजा महाराजा और अत्यंत रहस्यमय घटनाओं पर आधारित कहानियाँ होती हैं। फिर इसी में हम आगे लिखेंगे कि कहानी के विभिन्न स्वरूपों में विभिन्न रूपों का रस और संदेश छुपा होता है जो सामाजिक और साहित्यिक दृष्टिकोण से रिच होता है। तो दोस्तों ये था इस क्वेश्चन का आंसर। अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपने अभी तक जो हमारा WhatsApp Group है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का लिंक दिया हुआ है, तो क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.